जैहिन साथियों वेरी गुड़ मानेज। सुबह के दस बच चुके हैं और मैं जानता हूं कि हम सब अच्छी बात यह है कि हमारा एक जो एक्स्टेंडेड फैमली एक्स्टेंडेड परिवार है वो इस दस बजे का आप इंतजार करता है तो दोस्तों मुझे भी उतना इंतजार रहता है जितना आपको मुझे बड़ी खुश हो रही है कि सुबह के दस बच चुके हैं हम लोग अपनी चर्चा शुरू करते हैं दोस्तों आईए दीरे दीरे जो लोग जुट रहे हैं उनसे कनेक्ट होते हैं अच्छी बात यह है जो जल्दी जुट जाते हैं उनसे हमें आपस में कनेक्ट होने में मौका मिलता है और बातचीत करने का भी पता भी चल जाता है कि कौन कौन लोग हमाई साथ जुट गए धन्यवाद जुडने के लिए thank you so much बहुत बहुत शुक्री आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कि आप इस lockdown में अच्छा कई आप समझे इस सुबह दस बजे का जो समय है ना अगर यही समय हमारे दो बजे का होता तो शायद हमारी वीवर्शिप और जादा होती लेकिन सवाल यह है दोस्तों क्या हम यह वीवर्शिप के लिए कर रहे है या वदलाओ के लिए और सवाल यह है जो दस बजे इसलिए नहीं उप सकता इस तरह के सेशन्स को अटेंड करने के लिए कि उसे नीद आती है तो भै उसका सोजा पार करो मैंने कई बार कहा है और मल्लाहों का चक्कर छोड़ो तैर के दरिया पार करो खुशाली मैं मैं भी मोटिवेटर तैंक यू सो मच पूर जॉइनिंग श्वेता पासी जी वेरी गूड मौनिंग आकांक्षू श्रिवास्तव सर जैहें जिंदाबाद पैरेंटिंग पे लाइफ सेशन्स कर रहे है आकांक्षू सर लगातार आप मेरी फेस्बुक वाल पे देख सकते हैं उन्हें जुड़ी हैं उनके साथ वन्ना जेन मैं ग्रेफोलोजिस्ट हैं बहुँद शानदार तैंक्यू स्वागत मैं अजय कुमार साब बेगु सराय जी भूमिशेले सर मैं भी मोटिवेटर काशिफ अंसारी साब हमारे साथ जुर चुके हैं काशिफ सर स्वागत है आपका आकाश लशकरी जी वन्दे मात्रम आकाश भाई कैसे हो आप आजय कुमार जी मैं भी मोटिवेटर क्या बात है जी भाई पिंकी कोहले जी पिंकी कोहले मैं थैंकिो सो मच पूर जॉइनि आस वन्दे मातर महरा हम सहन मोटि वेटर क्या बात है आदित्य विश्वाश भूशन सर ने हमें जॉइन कर लिया है मैं बता दूँ दोस्तों मेरे यूचूब चैनल पर वीडियोज है उनके एडिटिंग उनके पीछे बहुत बड़ा योगनाम दो लोगों का है आदित्त विश्वाद भुशन साब जो उनको एडिट करके इस लाइक बनाते हैं मुझे की लोग सुने और दूतरे मोहित भाटी जी चोगानपुर से जो जिनोंने मेरी हमेशा मदद के जिनोंने वो वीडियो शूट की हैं मैं दोनों को धन्यवाद करता हूँ परती क्या दव राजा वेलकम बैक टू इंडिया मेरे दोस्त कहां ते राजा बदलाव आई लिए क्या बात है वानना जैन गूड मॉनिंग स अब बहुत अच्छी लगी आपने इस वर्ड को सेंटेंस को बिल्कुल कैच कर लिया है अपने अंदर अपने अंदर में कोंगे इंबाइल कर लिया है मैं भी होसला बनूगी फ्रोज बॉदला सरपन साथ वेरी बॉनिंग सरपन साथ कैसे हैं आप अनिल सार थैंक्यू सो आपके गाडियां तो लाजवाब हैं मशला आप लोग की लाजवाब हैं जैसे हुंडई कंपनी अपने प्रडक्ट को डैवलप करने के लिए हमेशा रिसर्च आर इंडी पर फोकस करती है मैं एक चीज के लिए अप्रिशेट करूंगा हिंडई के पीपल भी सेल्फ डेवल आकांख्शिय सर का एक मैसीज बड़ा किलियर होता है भाई शेयर वो करेगा जो शेयर होगा राजा शेयर किया करते हैं दानी अगर राजा बनने का शौक है तो दानी बनिए या दानी बनने का शौक है तो राजा बनिए सूपरभाश्ठ चले दोस्तों अभी शेख बाई जूट चुके हैं छोटे भाई हैं हमारे जॉन ब्यून जी जूट चुके हैं हमारे साथ तैंकि सो मच आईए दोस्तों बात करते हैं अच्छा आज के सेशन में ट्विस्ट है थोड़ा सा अच्छा पहले मैं आप लोगों का स्वागत करता हूं आप तमाम लोगों का श्री किसना यादव मैं और वरूल यादव सर को बहुत-बहुत साथ वाद देता हूं सैल्यूट करता हूं कि उन्होंने इन विशम परिस्थितियों में पावर और पर्पस पे हमने बात के थे उनका पर्पस बिल्कुल के लिए था कि इस लॉक डाउन में लॉक डाउन में कि सो मच बंटी शर्मा जी हाओ यो कुंदी बंसर जी देख रहे हैं कुंदी भाई हमारे सब इस्पेक्टर हैं बहुत शांदार अभी कुंदी भाई ने एक वीडियो बनाया था जिसे आधरनी है रिस्पेक्टेड इंडिया के सबसे बड़े या मैं कहूं मोटिवेशनल स् हाँ करेंगे चेंज़ ये रखेंगे क्योंकि आज गर टॉपिक आपने सुना B.I.B. उसको बोलता हूं बी आइभी बी मतलब बोल इंडिया बोल तो यहां के वल मैं यहीं नहीं बोलूंगा इंडिया बोलेगा और इंडिया मतलब आप बोलेंगे थोड़ा सा सबसे पूछता हूँ, मुझे बताइए, सोनु शर्मा जी, वेरी गुड मॉनिंग, स्वागत है आपका, मैं आप लोगों से एक सवाल पूछता हूँ, आप मेंसे कितने लोगों को लगता है, कि ये बोलने का जो हुनर है, ये बोलने का जो टैलेंट है, वास्ताम में भूट important है आप मेंसे कितने लोग इसकी important समझते हैं जरना मुझे बताइए सुमिस सर मजा सर वंदे मात्रम सौरवस्ताना सर थैंके सो मच संजीव कुमार यादा हुजी थैंके पूर जॉइनिंग अस सुमिस सर आप मिली चुके हैं सुमिस्ता से शांदार परसिनलिटी सौरवस्ताना सर की voice tonality आप देखिएगा उनका voice modulation आप देखिएगा वो poems को जब अपने अंदाज में सुनाते हैं तो you'd love it राजेश्वनी सर very good morning परेश्टिरवेजी सर good morning सर आज मैं राजेश्वनी सर को भी एक topic dedicate करने वाला हूँ बताऊंगा तो कौन सा रहेगा अमित गुर्जर जी मिरगपुर से जुड़ चुके हैं अमित हमारे भाई चले दोस्तों बताए यू आलवेज रो शाली नी शर्मा जी तैंक्यू सो मच शाली नी ने बहुत-बहुत धन्यवाद आपका मुझे motivate करने के लिए और मैं हमेशा कहता हूँ दोस्तों motivator को भी motivation के जोट पढ़ते हैं और motivate आप किसी को कर सकते हैं प्रेज करके उसको motivate करके एप्रिशेट करके जानी सुरिया वंशी जी वेलकम बैक टो इंडिया सर कहा थे या सर आप तो कभी भी बहुत-बहुत साथ हुआ सर ह आप में पावर देने के लिए राम राम करूने भाई जी राम ज्यानी भाई जी तैंक्यू राम भाई जी अच्छा दोस्तों बताई बोलने का skill बोलने का हुनार कि कितनी importance मानते हैं आप life में क्या मानते हैं लें देन करेंगे सर क्या बात पिंकी मैं आपने मुझे एक बात काम है अगर उस positivity को हम अपने तक रोग गए यकीन जानिए वो हमारे भी किसी काम की नहीं है जैसे जमा हुआ पानी सड़ जाता है वैसे जमा हुई positivity भी खतम हो जाएगी मैंने कल पर सो कहाता है आद है बाहर चोर हारी हमने ब्रात महाजी हमने चे बाहर का रही विए करते व सार्थकता है क्या बात अजितन नागरबाइग मैं Thank You So Much आप समझी पा रहे हो क्या सारथकता है अगर आप ये सवाल पूछ पा रहे हैं Lockdown में तो इस सवाल से ही पता चल रहा है कि online की क्या सार्थकता है ना online session होते ना आप ये सवाल यहाँ पर पूछ पा रहे होते यानि online thoughts की sharing को रुकने नहीं दिया online development को रुकने नहीं दिया इस online ने और मैं तो आज कल एक line बोल रहा हूँ if you are not online you are not even in line आप in line भी नहीं है अच्छा आज के जो सवाल जवाब हो दोस्तो वो बोलने से संबंदित हो सवाल जवाब वाले अगले session में शुरू करने वाला हूँ दो ए वेलकम सर राजिश कास्वान सर शुरी कुशाल दास युनिवर्सिटी के रेश्टार साहब है और इनके ही माहत दर्शन में ये मुहिंग चल रही है शुवान शर्मा जी most important पिंकी कोले के वें सही है सर चलिए दोस्तों मैं बास शुरू करता हूँ बोलना बहुत important है हम सब जानते हैं मैं तो यह कहता हूँ अगर हमें बूलने का हुनर नहीं है ना तो हमारे सारे हुनर अपने आप दब के रह जाएंगे वो किसी को पता यह नहीं चलेगा अगर आम उसे जहें जहेंद आकाष भाई जाहिए इंद बंदे मातराम विश्मनाद चाक्रवर्ती जी कह रहे हैं वर्ल बेस्ट रिमें जी मैसिव सेक्सेस क्या आप बात कही है विश्मनाद साहब बिल्कुल सेक्ष अब मेरा पॉइंट आप जुड़ी है दोस्तों अब मैं हाजर सेशन शुरू कर रहा हूं बोल कितना महत्पून है यह पॉइंट समझना शुरू आप काई पॉइंट बोलना कितना महत्पून है वह आप इस बास से समझ सकते हैं कि बोलने से कुछ नहीं होता काम से होता है यह समझाने के लिए भी बोलना पड़ता है मैं फिर repeat कर रहा हूं इस वाली line को बारीक line है आप लोगों को मैं बहुत अच्छी audience बहुत समझदार audience मानता हूं तो इसलिए कभी-कभी बारीक बात है आप से बोल देता हूं फिर repeat कर रहा हूं सुनना बोलने का हुनर कितना महत्पून है इस पास से इस हुधारन से समझिए रागविल भाई जी तैंक्यू सो मच हमारे यह रागविल भाई बहुत जबर्दस समझी कारे करता है हमेशा अच्छे कारियों में लगे देता है सोनु अडवानी जी जंडा अवली से हमारे साथ जुड़ चुके हैं तैंक्यी शोबच सोनु फर जॉइनिंग अस वैलकम बैक टू इडिया मेरा पॉइंट समझना दोस्तों बोलना इतना महत्पून है कि बोलने से कुछ नहीं होता यह समझाने के लिए भी बोलना पड़ता है अब देखे बोलना कि दा मैं पून है एक बात और मेरे ध्यान रख रहे हैं दोस्तों बोलने से कुछ नहीं होता मैं एक सेशन ले रहा था और होना डेवलप किया जा सकता है गोपाल सेंग सर क्या बात कही आपने एक सेशन ले रहा था मैं जहां पर मैं बात कर रहा था इंटरनल कम्यूनिकेशन मैंने का आप याद आपको इंटरनल कम्यूनिकेशन मतलब और एक्स्टरनल कम्यूनिकेशन से मेरा मतलब ये था इंटरापरसनल स्किल्स और इंटरपरसनल कम्मिनिकेशन स्किल्स तो मैं वहां बात कर रहा था बोलने के उपर मैंने का बोलना ऐसा शुरू कर तो बोलने से कुछ नहीं होता बोलाई तो है उसके बाद आज तक उसने कुछ से यह बात नहीं कही कि बोलने से कुछ नहीं होता दोस्तो इस दुनिया में जो कुछ होता है बोलने से होता है और ये जो वो लोग है ना करते ही क्या दा राजा साब बिनारोई तो बच्चे को बोद नहीं बिलाती है जो भी नहीं पता तो क्या बात है क्या बात के ये राज आपने मेरा पॉइंट सुना दोस्तों मैं अच्छा आज के बाद नोटिस करना बोलने से कुछ नहीं होता 99 गैरंटी वर्ड यूज कर रहा हूं 99 परसेंट ये लाइन वो लोग बोलेंगे जिने बोलना नहीं आता होगा कभी भी देख लेना आप मैं गैरिनटी वर्ड यूज कर रहा हूं बोलने से कुछ नहीं होता 99 परसेंट केस में वो आद्मी इस लाइन को बोलेगा जिसे बोलना नहीं आता हूं एक और उधरन देता हूं नोटिस करके देखना अपने आस पास पास पैसा तो हाथ का मैल है ये डायलोग कौन बोलेगा मैं लिख के दे रहा हूं और नोटिस करना आज के बाद पैसा तो हाथ का मैल है ये या तो वो बोलेगा जिसके पास पैसा नहीं है और या ये वो बोलेगा जो चाहता नहीं कि कोई दूसरा पैसा कमा ले ताकि सामने वाला बस पैसे को हाथ कमेल समझके बस इसी डाइलॉग में लगा रहे हैं, और यहाद भी पैसे कमा जाए हैं। जिसके पास पैसा नहीं हैं। जिस तो बोलना कितना महकूं हैं, वो इस बात से समझिएगा। बोलना कितना महकून है उन लोगों से जाकर पूछो जो वक्त पर ना बोल पाने की वज़े से जिन बच्चों के पापा बन सकते थे उनके मामा बन गए फिर रिपीट कर रहा हूं तोस्तों वक्त पर ना बोल पाने की वज़े से जो लोग जिन बच्चों के पापा बन सकते थ फिर उनके मामा मन जाते हैं फिर मैडम एक देरि साल अबाद दो साल बाद गई माजार में तकराती हैं और भाइ साब को देखके बोलती हैं बैटा मामा जी से नमस्ते करो और मामा जी फिर भाण जे को Direk दे रहे होते हैं बिल्कुल डेफिनेटली काशिव अंसारी साब वरू ज्यादर सार तैंकिस सो मच पर जॉइनिंग अस सुभाज चौद्री जी वेरी गुन मान है आज का विशे ही ये है कि बोलने की कला को कैसे डेवलक किया जाए चलिए देखें दोस्तों पहले बोलने की बात कर रहे हैं तीन तरह के हुनर होते हैं किसी के भी अंदर तीन तरह के हुनर हो सकते हैं पहला point समझना, पहला लात का हुनर, लात का हुनर समझ गए, शेवान जी thank you so much, लात का हुनर समझ गए, लात का हुनर पाया जाता है गधों में या गुंडे बदमाशों में, लात का हुनर समझ गए, दादा पहलो अन्नी बत्तमी जी लात का हुनर, तो भाई इसकी तो हमें ज समझे लो मैं नाई हूँ बाल काटता हूँ तो बाल काटना मेरा हाथ का उनर है मैं डॉक्टर हूँ तो दवाई देना मेरा हाथ का उनर है मैं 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 एंजिनियर हूँ तो मशीन बनाना मेरा हाथ का उनर है तो लाथ का उनर तो गुंडों में या गदों में पाया जाता है वो हुनर जिसके हाथ के हुनर में ये बात का हुनर जुड़ गया फिर उसका काम उड़ता है उसका काम दोड़ता है वो नाई जो बाल भी काट सकता है और बाते भी कर सकता है वो डॉक्टर जो दवाई भी अच्छी देता है बाते भी अच्छी करता है वो सेल्स पर्सन जिसे प् लोगों के पास already है आज मैं impart करने की कोशिश कर रहा हूँ आज मैं बात करने की कोशिश कर रहा हूँ बोलने से ज़्यादा करके दिखाओ बोल हिपो कॉर्पेशन के members बोल बोलने से ज़्यादा यही है आपकी opportunity क्या बात है कि खोले मैं thank you so much बोलना महत्कून है दोस्तों अग अगर आपके हाथ के हुनर में ये बात का हुनर जुड़ गया तो फिर दुनिया की कोई ताकत आपको कामियाब होने से नहीं रोक सकती आज हम उसी बात के हुनर की हां देखो मैंने कहा न कई सारी चीज़ें तो मैं इस सेशन में इसलिए भी बोल पाता हूँ क्योंकि sensible audience है आप लोग audience बहुत sensible है नहीं तो हम लोग देखो एक घंटे हम communication skills पे session लेंगे और पता जब session खतम होने वाला हो रहा है उस सवाल क्या पुछता है बंदा जो सुन रहा है वो सवाल क्या पुछता है I have seen so many time पूरा डेड़ घंटे का session किस पे ता एक घंटे का communication skills पे हमने session लि बायो गैस बनाने की विधी बता रहे थे तो मैं हम पिछले एक घंटे से तो communication skill improve करना बता ही नहीं रहे थे अब आपने सवाल पूछा how can I improve my communication skills तो मैंने का पचपनी मिनट से क्या कर रहे थे विरम हम पचपनी मिनट से बात किस चीज़ की चल रहे थे तो उन्हें लगता है कि नहीं नहीं ये बातें तो आम लोगों के लिए साधारन प्रामियों के लिए चल रही है मेरे लिए तो अलग से बताई जाएगी so what I mean to say आप लोगों की जो बोलेगा उसको सब कुछ मिलेगा भूमेशेले जी मैं good morning sir हितेश कुमार तिर्वेदी जी मैं भी motivator आपके साथ 9 बज़े से 10 तक मज़ा आ जाता है sir mind blowing देखे ग्यानी sir इतने मज़े में हैं इतने आनंद में हैं कि वो 10 से 11 को भी 9 से 10 लिग गए आन ज्यानी sir इससे दिखाई पड़ता है आपका focus सुनने पर कितना है ये आप और समझना इसको में आप समझना इस हुदारन को ये मैंने बहुत positive sense में कहा है आपसे मेरा point समझना एक बार एक किस्सा बीच में आज के topic में तो थाई नी पर मुझे याद आ गया मजनू नाम स कितरे भागे जा रहा है और वह भागे जा रहा है तब हागते भागते उसका पैर एक फसान नमाज पढ़ रहे हैं कोईट समझना दोस्तों मजनू कहता है सर माफ कर दीजिये गलती हो गई दरसल मैं लैला के खयालों में इतना खोया हुआ था कि मुझे ध्यान ही नहीं रहा कि मेरा पैर आपके कपड़े पर पढ़ गया और भाई साब आप भी तो नमाज पढ़ रहे थे आप भी तो भगवान आपके मकसदों पर होता है तो बाकि सारी चीज़े गौन हो जाती है आप लोगों के लिए अशोग उपताजी तैंकि शो मच अशोग सर्म नरेश कुमार रहा दा हुझे जॉइनिंग के लिए धन्यवाद रोहित बैसना भाई तैंकि शो मच पर जॉइनिंग अस पॉइंट यसे बोलते हैं जिसको जानने के बाद मेरी ग्रोथ हो जाएगी मेरा डेवलेपमेंट हो जाएगा अब बातों को मतलब वही निकालते हैं जो आपको निकालना चाहिए जो होना चाहिए, मैं spoken English की class रही है, मेरी इंदौर में institute था मेरा, 10 साल मैंने spoken English पढ़ाया है, तो कई बार हम बोलते थे, भई English बहुत महत्कून है, तो पता सामने वाला खड़ा हो के, नई सर, Hindi जावर मदर टंग, अरे मैंने का यार, मैंने का दूद बहुत महत्कून है, इस मेरा point समझना दोस्तों, और एक point चलो, याद आ गया, तो एक share करता हूँ, समझना इस बात को भी समझेगा, फिर मैं एक line कहा करता था और ये line इसलिए कहा रहा हूँ, क्योंकि आप इसका मतलब समझेंगे, message समझेंगे, तो फिर मैं कहा करता था मेरे दोस्त, if Hindi is our mother tongue, then English is our father tongue, अब ये हमारी father tongue कैसे हो गई, समझना कैसे हो गई, मैं समझाता हूँ, बताइए मा का काम क्या है, मम्मी का काम क्या है, मा का काम है, संसकार देना, तमीज देना, तहजीर देना, बच्चों को संसकारित मनाना, ये हमारी Hindi language करती है, हमें संसकार देती है, तमीज देती है, और पापा जी का काम क्या है पापा जी का काम है घर से बाहर जाना पैसे कमा के लाना पैसे कमाना और हमें पैसे कमाने का काम कौन सी लेंग्वेज करती है इंग्लिश जॉब दिलवाने का काम करती है इंग्लिश जॉब दिलवाने का काम करती है इंग्लिश हमें ज्यादा कोई से पूछता हूं कि आप हिंदी इसलिए बोलते हो क्योंकि हमारी मदर टंग है इसलिए इंगलिश नहीं आती एक मैसेज दे रहाओं दोस्तों कि मेरा एक दोस्त था हम लोग एक बार वी हैपन टु गो टू शिमला हम शिमला गए अमन नाम था उसका अम शिमला गए तो प एकशलियां from dealing. तो उसने का यार बड़ी अजीब बात पूछा तो तुमने हिंदी में जवाब दिया मुझे लगा तुम इंगलिश नहीं आती मैंने हिंदी में सवाल पूछा तो तुम इंगलिश में जवाब दे रहे हो. अमन ने कहा जब तुमने अपनी मा की इजदकरी इंग्लिश में बोला मैं ये कह रहा हूं दोस्तों हिंदी बोलने का मज़ा तब है जब आपको इंग्लिश आती हो और आप हिंदी बोले तब कहिएगा अगर आती नहीं है तो मजबूरी है सुमिश सर परविन कुमार राजबर सर जितने भी लोग यहां पर आकांग्शु सर जितने भी लोग मेरे साथ हियां जुड़े हुए हैं पूछे बारस साल इंग्लिश पढ़ाई है बीस साल से इंग्लिश बोलना जानता हूं आज भी बैंक में विड्रॉल का फॉर्म हिंदी में बढ़ता हूं होटल के रजिस्टर में आज भी नाम हिंदी में लिखता हूं सेमिनार अटेंड करते समय हैं जिसको अगर 50 लोग वाँ हैं तो केवल हिंदी में मेरा नाम लिखा मिलेगा मर्चौधरी लेकिन वो हिंदी बोलना मेरी मजबूरी नहीं है मेरा डिसी जने मेरी इच्छा है इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि छमा शोबती उस वो जंग को जिस जामर तुझे माफ किया निकल जा ये उसका बड़पन है और हुआ दर्वाजे पर प्लास्टिक का साम पढ़ा है रो वो मुझसे कहें जामर तुझे माफ किया निकल जा तू कर क्या लेगा तू कौन है मुझे माफ करने वाला चमा शोबती उस वुजंग को जिसके पास गर आज का विशह है बोल इंडिया बोलना बोलने के दो-तीन पॉइंट पर बात कर रहा हूं सबसे पहले बोलने का पॉइंट है गुड मॉर्निंग परवीन सिम्सॉमर साब वेरी गुड मॉर्निंग पहला और सबसे महत्कून जो पॉइंट हमारे सामने उठाया जाता है सर हमें किया है हमें बोलते हुए डर लगता है मैं तीन पॉइंट पर बात करने वाल हूं दोस्तो एक तो बोलने के डर पे और एक बोलना इंप्रूब कैसे करें और कौन-कौन से टूल्स हो सकते हैं जिनसे हम बहतर बोलना सीख सकते हैं सर आप अपना नंबर नहीं दिये अभी नं नमबर पता चल गया आप का ओं मेरे मित्र दोस्त मैं तो 6 बार 7 बार 8 बार नमबर शेयर कर चुका हूं। 8871045678.This is my number 8871045678.This is my number शालिमी शर्मा जी टेंकि स्वेटा पासी जी पॉइंट समझना पहला पॉइंट आरहों मैं डरपर कि सर मुझे डर लगता है मुझे डर रख पहले तो मैं आपको एक पॉइंट बता दू दोस्तों जो मैं पहले है लो सर गेट मॉनिंग विदियु जी तो डी भावे साथ तैंक्यू सो मच पहले तो आप लोग उसे question पूछ सकते हैं आज दोस्तों आप लोग अपने question पूछे communication को लेकर आप पूछे बोलने के डर को लेकर आप जो कुछ पूछना चाहें you are most welcome सतीश बैसला भाई हमारे साथ जुड़ चुके हैं आज उनका birthday भी है शायद आजी है कल था मुझे लग रहा है तो मैं सतीश बाई को बहुत-बहुत जनम दिन की बहुत-बहुत शुक्रान नहीं देता हूँ आपको बहुत-बहुत बधाईया सतीश बाई जी जीवन भरतलाल बर्दला जी राम राम जी वैरी राम राम जी आए दोस्तों जुड़ते हैं point पहला डर अगर आप दुनिया में किसी भी एक व्यक्ति को जानते हैं जिसे देखकर आपको ये लगता हो कि इसे बोलते हुए डर नहीं लगता किर्प्या करके उसका नाम बताएं और मैं आपसे कहूँगा आज उसे फोन करके सिर्फ एक सवाल पूछेगा सर आपको बोलते हुए डर लगता है क्या और मैं लिखकर गारंटी वर्ड यूज कर रहा हूँ दुनिया में इंसान पैदा नहीं हुए जिसे बोलते हुए डर नहीं लगता हो बास हमें डर छुपाना आता है बाकी अपना डर दिखा देते हैं डर मुझे भी लगा फासला देखकर परमे चलता रहा रास्ता देखकर खुद बाखुद मंजिल मेरी और बढ़ने लगी मेरी मंजिल मेरा हासला देखकर जब आप डर सबको लगता है भाया जब शुरू करते हैं सबको डर लगता है एक पॉइंट बता रहा हूँ आपको समझने की कोशिश करिया I have knowledge but speaking out in front of other is difficult विकाश मलिक साहब बहुत अच्छा point है फ्रोजगान पठान साहब nobody no boundary can stop in the world for you if we have communication skills क्या बात के फ्रोजगान साहब बहुत बढ़िया विकाश साह मेरा बानसर समझीगा try to understand my point इस पर भी मैं आता हूँ दोस्तों पहले मैं आ रहा हूँ डर पर की हमें डर लगता है मेरा सवाल यह डर लगता क्यों है दो कारणों से लगता होगा कि अगर मैंने गलत कर दिया तो या सामने वाला मेरा मजाग उडाएगा अगर ऐसा लगता हो गया तो यही तो डर लगता होगा कभी किसी को इस बात का डर तो नहीं लगता ना कि अगर मैंने सही बोल दिया तो यानि हमें डर लगता है कि अगर मैंने गलत बोल दिया तो चलिए अब आप पूछते जम मैं English पढ़ाया करता था तो मैं अपने students को एक उधारन English का है लेकिन आप उसे बोलने से भी correct कर सकते हैं connect आकाज भाई कहरें डरना बहुत जरूरी है thank you so much आकाज भाई ये point बोलने के लिए share करूँगा इस point को मेरा point पहले उधारन समझो दोस्तों कि बढ़ डर इसी बात को लगता है कही हम गलत ना बोलने है ऐसा तो नहीं है कि क आप से question पूछ रहा हूं मुझे जवाब दीजिएगा कितने पर्तिशत भाहरतियां English में बात करते हैं या कितने पर्तिशत भाहरतियां English में बात करते होंगे या बोलने की कला जानते हैं आप तो यह बता दो कितने पर्तिशत बहारते इंगलिश और भूलने की कलाएं बराबर समझेगा डर के आगे जीता क्या बात के फ्रूज खान पठान साब बताइए मुझे दोस्तों कितने पर्तिशत बहारते आपको क्या लगता है connect करिए मेरे साथ share करते रहें दोस्तों watch party करें तमाम लोगों तक positivity और motivation को फैनाएं आज गोपाल सर का सुबह सुबह फोन आया उन्होंने एक बहुत अच्छी बात कही कि सर समस्या ये है कि हम अकेले सारी दुनिया को नहीं बदल सकते आईए सारे अच्छे लोगों आओ साथ जुडें positivity motivation को तमाम लोगों तक पहुचाएं मेरे अकेले की ओकात नहीं है राजे सोनी सर के रहें तीन परतिशत क्या बात है अनिल चौजरी साब ने कहा है अनिल चौजरी सर के ऊपर तो शेरर भी लिखा हुआ है हातिश कुमार आजे जवाब नहीं दे पाता हूँ सही वक्त पर क्या बात है बहुत बड़े हिते सर इस पर मैं point में आ रहा हूँ बिल्कुल आ रहा हूँ उत्तम में उकिप्ट शायर यामर भाई साथ दुवा तैंक्यू सोमत कमल जी सिंग चोपर साब 25% चलिए हितेश भाई अपना question देखे जब हम online बोल रही होते है न तो बहुत सारी बात है ऊपर चली जाते हैं हितेश भाई दो तीन मिनट बाद एक बार इस point को दुबारा लिख दी किएगा मैं फिर आपको इस cancer दूँगा ठीक है लिए थैंक यू काल जी सर राकेश परमार साब कह रहे हैं only 35% अरे वाट एस रेट एनी अधर आइडिया और किसी को कोई आइडिया मेरा सेशन खतम होते ही आप लोग कई बार लोग बोलते हैं सब 40% 25% 60% 30% मेरा सेशन खतम होते ही गूगल करियेगा आपकी जानकारे के लिए बत गूगल कर रहा था तो 10.35% दे रहा था हाला कि मैं 10.35% से अभी भी अगरी नहीं हूँ ज्यादा से ज्यादा 7-8% अब में 5-10% बिल्कुल सही कह रहे हैं अब मेरा उधारन समझना हमारा स्टुडेंट मेरा कहता था सर मुझे डर लगता है तो मैं उससे सवाल पूछता था मेरे दोस्त उन्हों अनली भारत में 3% लोग इंगलिश बोलते हैं आप उन 30 लोगों से मिलोगे या उन 970 से बोले जिए ज़्यादा तो हम 970 से नहीं लेंगे तो मेरा सवाल ये है कि वो 970 तो इंगलिश जानते ही नहीं वो 3% को इंगलिश आती है 97% को आती नहीं ये 97% के सामने आपने गलत भी बोल दिया तो ये तुमारा विगाड क्या लेंगे इन्हें तो आती ही नहीं है मेरा पॉइंट समझ रहे है सर ये 97% तो तुमारा कुछ विगाड नहीं सकते क्योंकि इन्हें इंगलिश आती नहीं और उन 3% में से भी 1% हमारे जैसे हैं दोस्तों हमारे जैसे समझ गए हम कैसे इंगलिश बोलते हैं यू के साथ आना तो आर चाहिए पर हम तो गलत बोल रहें तो सामने वाला भी कौन है आई आर फाइन अगर तुम यू के साथ इज लगा रहे हो तो वह भी आई के साथ आर लगा रहा है वह तो इन 3% में से भी 1% हमारे जैसे हैं जो हमारा कुछ बिगाड नहीं सकते मैं जो नहीं बैठे हुएं तुम्हें सपोर्ट करने के लिए बैठे हुएं ये 2% किसी का मजात उडाते नहीं और बाकी के 97 पर्तिशत की आउकात नहीं कि मजात उडा दे तो मैंने का फिर तुम्हें डर किसे लगता है दरसल एक लाइन बोल रहा हूँ दोस्तों एक लाइन बोल दोस्तों मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ हमने अपने आलस से अपनी लापरवाई और अपने प्रैक्टिस ना करने की आदत को डर का नाम दिया हुआ है अब जब हम किसी को स्टेज पे बुलाते हैं तो बोलता सल मुझे डर लगता है वोई लड़का 120 की स्पीड पे बाइक चलाता है उसे डर क्यों नहीं लगता इस स्टेज पे का आके तो आज तक भी कोई नहीं मरा बाइक पे तो हजारों लाधों लोग मरे हैं फिर उसे 120 की स्पीड पे बाइक चलाते हुए डर क्यों लगा खारन बताता हूँ 120 की स्पीड पे बाइक चलाने के लिए हाथ बस यार करना पड़ेगा, प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, किताबी भी पढ़नी पड़ेगी, सुनना भी पड़ेगा, और इतना कौन कैस्ट उठाए यार, सिंप्ली बोल दो कि हमें तो डर लगता है, जै मातादी ना कोई बुलाएगा, ना हम जाएगे, डर नहीं लगता हमे हमने अपने आलस से ला परवाई, आप मुझे बताएगे, तैरने से किसको डर लगता होगा, उसी को तो लगता होगा, जिसको तैरना नहीं आता होगा, और मेरा क्वेश्चन ये है, जब तुम्हें तैरना नहीं आता था, अच्छा बताएगे, तैरने से डर कब लगता है, जब तैरना नहीं आता या तैरने वाले को भी डर लगता है अब मेरा सवाल आप से ये है कि मुझे ये बताओ अगर मुझे तैरने का डर दूर करना है तो क्या कर लूँ तैरना सीख लूँ डर खतब हो जाएगा अगर मुझे बोलने से डर लगता है तो क्या कर लूँ बोलना सीख लूँ अब सवाल ये लिक्त ये है जब हम बोलना सीखने जय माता दी वह लवली प्रस्पेक्टिव इंडीड विल है डील विद स्टेज फ्राइट इंग्लिश श्पीकिंग कवल जी सिंग छोपरा साब थै फैवरेट टॉपिक है डर वाला इसको समझिएगा लोग अक्सर कहते हैं सर मुझे डर लगता मैं यह कहता हूँ भाई एक बास समझ लो पहले चैक करो तुम्हें डर यानि फियर लगता है और एक फोबिया समझना एक फियर और एक फोबिया आज बहुत बड़ी बात समझन कौंसा डर निकालना ये विध्यान रखना फियर उसे बोलते हैं जो सबको लगता हो फोबिया मुझे लगता हो अब वदारं दे रहा हूं आप मेंसे कितने लोग हैं मुझे आंसर दीजिएगा आप मेंसे कितने लोग हैं जयें 10वी मंझिल से कूदते हुए डर लगता है लगता है विनीश सर कह रहे हैं हम महनत नहीं करते हैं बहाने बनाते हैं बिल्कुल सही बात है सर मैं आऊंगा थोड़ दिर बार बताइए मुझे दोस्तों दस्वी मंजिल से कूदते हुए कितने लोगों को डर लगता है 188 people are there विनीश सर thank you so much 198 हो गए है सर और भगवान की किरपा रही तो लोग तो मैं तो एक कम लोग भी हो ना सर मैं तो कहता हूँ यह एक सो अठान में उन एक लाक अठान में हजार पे भारी हैं जो इस समय कहीं सो रहे हैं अपने को तो सिर्फ एक बात समझने आती है सर देगे जंग में काड़ी अफराग से क्या होता है और हिम्मते लड़ती हैं तादास से क्या होता है यह दो सो लोग उन दो लाक से जादा महत्कून है जो इस समय लॉकडाउन में कहीं पड़े होंगे बोरिंग पिक्चरे डाल रहे होंगे टाइम ना कटने का रोना रो रहे होंगे जिंदगी में कीडे ढूंड रहे होंगे शिकायते ढूंड रहे होंगे ढूंड ते रहो ग जी बिल्कुल सही बात करें, मेरा क्वेशन यह था सर, आप मेंसे कितने लोगों को दस्वी मंजिल से कूदते हुए डर लगता है, और आप सब को लगता है, मैं जानता हूँ, मेरा अगला सवाल, कितने लोगों को दस्वी मंजिल से जाकते हुए डर लगता है, जाकते हुए, अगर सो के सो लोगों को कूदने से डर लगता है तो उनमें से पांच साथ या दस होंगे जिने जहाकने से डर लगता है तो ये जो सो के सो को लगता है इसे फियर बोलते है और वो जो पांच साथ आठ को लगता है उसे फोबिया बोलते है अब मैं एक सवाल कह रहा हूँ आपसे, आप में कितने लोग चाहते हैं कि मैं उनके कूदने का डर दूर कर दूँ, कर दूँ क्या, आपके कूदने का डर दूर कर दूँ क्या, कूद के मर जाओगे, वो कूदने का डर ही आपको कूदने से रोक रहा है, वो कूदने का डर ही जाकने का डर फोबिया है ये अभी निकल जाना चाहिए बुझे स्टेज पर आते हुए डर लगता है ये फोबिया है और यार स्टेज पर इमेज का सवाल है ये फियर है ये फियर 24 गंटे होना चाहिए मैं तो अपने लिए हमेशा बोलता हूँ आज जब मैं बोलने आता और फिर वो देखती है मैं पढ़ क्या रहा हूँ वोई बातें जो मैं दस साल से बोल रहा हूँ वो बोलते हैं ये दस बात तो आप पहले भी बोल चुके हो इसकी कौन से तैयारी कर रहे हो मैं कहता हूँ नी तो जब तक मैं डर रहा हूँ जब तक मुझे इस बात का डर है कि मुझे हजारों लोग देख रहे होंगे मैं ऑनलाइन हूँ लाकों लोग सुन रहे होंगे मेरी इमेज का सवाल है उनको मेरा बोलना कैसा लगेगा वो मुझे परभावित तब तक ये डर मुझे काम कर रहा है फियर को कभी मन से मत निकलने दो फोबिया को अभी निकाल दो आगाश लशकरी सर नो सर 100% लोगों को दस्वी मंजिर से कोदने में डर लगता है तो ये डर होना जरूरी है ये डर ही तो हमें कामियाब करता है मैं एक उधारन दिया करता था डर के उपर कि दस्वी क्लास में आते ही बच्चा पढ़ने क्यों लगता है डर की वज़े से दिलनी में सारे लोग हेलमेट क्यों पहनते इंदॉर में तो नहीं पहनते अनुआन गड़ में तो नहीं पहनते उनकी अकल डाढ हमसे पहले नहीं निकल गई है वो डर है 600 रुपे का चालान कट जाएगा डर हमें हमेशा आगे बढ़ाएगा एक मूवी इंटरनेशनल राउडी उसमें एक उधारन है एक सीन आता है कि जाधा ताकतवर होते हैं नोटिस कर लेना आप किसी मा की गोदी से उसके बच्चे को चीनने की कोशिश करिएगा उस मा को उस समय आप सबसे ताकतवर पाएंगे उस डरी हुई मा को आपको तो दबल बुतली पेचिस कि लोकी ऐसे लग रही थी मैं तो यूँँ छीन लूँगा अपना बच्चा चीनने नहीं दिया उसने उसमें ताकत कहां से आ गई बना दिया डर हमें ताकतवर बनाता है फोबिया हमें कम जोर बनाता है डरना नहीं घबराना बंद करना है हमें उधारन द अब यह डर दूर कैसे हो यह फोबिया दूर कैसे हो हम पता गलती क्या करते हैं मैं छोटे छोटे उधारन दूंगा आपको मैं रोल प्ले सेशन के लिए बच्चों को बुलाया करता था स्टेज पे किसके लिए रोल प्ले सेशन के लिए तो एक बार उसको हमीताब की पॉइंट समझना मैं स्टेज पर किसी बच्चे को बुलाया करता है तो तुम्हें अमिताब की एक्टिंग करने है अब बच्चे का डायलॉक सुना आपका नेटवर्क थोड़ा वीक आ रहा है धर्मेंदर साथ मैं कुछ भी कर सकता हूं धर्मेंदर भाई नेटवर्क का मैं क जो टॉस जीतेगा उसके जीतने की प्रॉबैबिलिटी बढ़ जाती है पर इसका मतलब यह नहीं कि विराट को ली किरकेट खेलना छोड़के टॉस की प्रैक्टिस करना शुरू कर दे हमारे ओन्लाइन सेशन में नेटवर्क सबसे मजबूत है पर सवाल यह नहीं है कि हम कं मिलता हो इस व्यक्ति को मिलता है जो अपने विचार है यास बिल्कुल आपका बूलने का फोर्स सुभाशी साउस आप थैंकिस सो मच हरी साथ सेटेटेट इस मेरा पॉइंट समझना अगला पॉइंट क्या है मेरे दोस्तों कि करना मेरा सब्सक्राइब अब लड़का स्टे प्रूइन कर नहीं है और मेरे आगए अगर तुम पहली बार स्टेज पर आकर अमीताब जैसी Comics कर दो गे तो क्या 40 साल से पिर अमिताब ने भजीयत लें क्या। आहां अमिताब जो जिस लेवल पर अमिताब पर चालिस साल में कहुचा है उसके जैसी एक्टिंग आप पहली बार स्टेज़ पर आके कर दोगे तो अमिताब को दूब के मर जाने चाहिए फिर आप कर्के हो दोगे हैem हिताब के जैसी आक्टिंग जाब आप पहली बार स्टेजज पर अब हम कुलना कैसी करते हैं जब बोलने की बारी आएगी सर मैं न विवेग मिर्णा साब जैसा बोलूँगा सर मैं न संदीप पहेश्वरी साब जैसा बोलूँगा सर मुझे सुमिष सर जैसा बोलना है सर मुझे मयंदुपता सर जैसा अरे भईया इन्हें बोलते बोलते भी तो 10 साल हो गए इन्हें बोलते बोलते भी तो 5 साल हो गए आप पहली बार स्टेज पे आ रहे हो इन्हें 10 साल स्टेज पे हो गए आप इनके जैसा अगर आप इनके जैसा आप पहली बार में बूल देंगे तो मैं कहता हूँ इन सब को तो बूलना ही छोड़ देना चाहिए आली मेरा उधारन समझना अगर आप पहली बार स्टेज पे आ रहें और तुलना करनी है तो अमिताब के 40 साल पुरानी एक्टिंग से नहीं उस पहली मूवी से करो जिसमें अमिताब रेश्मा और शेरा में आया था उस साथ हिंदुस्तानी मूवी से करो सोधागर मूवी से करो जिसमें वो गुड बेचता है आप उसमें करो गोम बेटू गोवा वाली मूवी से तुलना और आप तो पता चलेगा आप उस अमिताब से जिस अमिताब को जो पहली मूवी थी अमिताब की जो दूसरी मूवी थी उससे बढ़ी आप दस गुना कर रहे हो पहली बार में तुलना ही करनी है तो अमिताब के पहले परफॉर्म प्यार अगर तुलना करनी है तो उनके पहले दिन से करिए और पूछिए उनसे कि वो पहले दिन कैसे बोले थे विवे विध्या विजय बाल मंदिर मेरा पहला सेशन था इन दौर मैं पहला सेशन जब मैं विध्या विजय बाल मंदिर के पहले सेशन में गया इंस्टिट्यू मुझे शब्दी नहीं थे मेरे दिमाग में पसी नहीं यहां तक टपक रहे थे पहला इंस्टिट्यूट पे सेशन लिया था अधिश एड्मी पर ट्वेजर फेंटेसी के साथ वहाँ पे पंजाब जी उदीर सर वहाँ पे पढ़ाया करते हैं बहुत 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 जैसे ही पोने चार बजे, सर आज आप पढ़ालो ना सर प्लीज सर मैं करें, चोधवे दिन चड़ाता स्टेज पर जाकर, सवाल मेरे साथ बिटिश अकेडमी गाजयबास से बिटिश इस्टिटूट आफ इंग्लिश लेंग्विज, गाजयबास से कुल्दिब भाटी मेरे सा साथ बढ़े हैं, राजी भाई, मेरे बड़े भाई, कूछिएगा कभी, जब स्टेज पे पहली बार जाने की बार या आई थी ना, कर ले जाका आप ता पसीने आते थे, मैं दोस्तों कुछ और कह रहा हूँ, सफर बढ़ा है, तो मुश्किल भी बढ़ी होगी, कम्मिनिके मैं पता है, जब स्टेज पे बच्चों को बुलाः करता है, करना क्या है, समझे आप सो करना क्या है, आज का सेशन हम ठोड़ ऐसा एक गंटे ङया गंटे-पांच मिनट का रखेंगे, आपके क्वेशन दी मैं लूंगा, हम क्या किया करते थे, जब मैं इंगलिश बोलना स पर मैं और सुमिसर मैं और आकाश भाई या मैं और गोपाल जी या मैं कोई भी मैं और आजय गुरू जी सरी और एक्षिलेंट बेस्ट और रियर लाइफ तैंक यू सो मच आजया भाई आकाश लश्के जी के रहे हैं सर जंग में काग जी अफ्राज से क्या होता है हिम्मत लडो पहले पंदरा दिन भ्यान लगों तो मैं सिर्फ बोलना है मैं अपनी क्लास के उपर बोर्ड पे लिखा करता था गलती केंद्र का मतलब था I welcome you people to make mistakes आई और गलती करिये दोस्तों जब तुम बोलने की शुरुआत करो तो पहले एक महीने आपको इस बास से फरक ही नह के सामने बोलूँगा उसका भी तरीका बताऊंगा मैं अपका विल पैली दर वीजन में के वल किताबी बात नहीं करूँगा एक पॉइंट दे रहा हूं लेकिन ध्यान रखना हम गलती ये करते हैं हम चाहते हमारी जबरदस्त शुरुआतों इस पॉइंट को समझना दोस्त आज के लिए बहुत महत्मुन पॉइंट दोस्तों जबरदस्त शुरुआत नहीं करनी जबरदस्ती शुरुआत करनी है फिर कह रहा हूं इसको फिर रिपीट कर रहा हूं जबरदस्त शुरुआत किसी की नहीं हुई जबरदस्त शुरुआत नहीं करनी जबरदस्ती बाते हुई ऊग आज कहां है पता भी नहीं चलता पहली मूवि राखॉन रॉय सूपर ही गायब हो गए कुमारं गौर गौर्व जबर दस्ति स्टाथ गायब हो गे अनु कपूर जबर दस्ति स्टाथ गायब हो गई भाग्यश्री जबर्दस्ति स्टार्ट गायब हो गई अतुल बेडाडे जबर्दस्ति स्टार्ट किर्किट में आयते गायब हो गई अजय शर्मा जिनको बोला जाता था सैंचुरी में अतुल बेडाडे को बोला जाता था देए बहुत जो जबसर करके कूछे तेड़क शिक्ष हमार्त जा diferen बोलते हैं जबर्धसbilir को अभायान और ही बात दर की जिन से भहया तुम डर्रहिए वना कि ये मुझसे बढ़िया है इसके सामने गलती कर दी तो ये हो जाएगा वो जाएगा चलिए एक मजएदार सुनाता हूं बात और शुक्र है मैंने ये श्वर की दिया से शुरुआत में ये उधारन सुन लिया था एक उधारन सुनाता हूं आपको कि जिन से तुम डर रहे हो ना जब हम इंटर्वी के लिए जाते हैं ना तरफिक सांथ तैंक इस ओमच प्रण की चाहें तो आपके लफ्ट साइड में एक शेर का बटन है आप दबा सकते हैं वाच पार्टी कर सकते हैं तमाम लोगों तक है मैसिज पहुचा सकते हैं यह सर देंदूलकर बनना आसान बने रहना मुश्किल है क्या बात कहिए आपने क्या बात कहिए आई अगला पॉट उठा रहा हूं दोस्तों डरने वाले पर आ रहा हूं डर किससे रहे हो आपको डर लगता किससे है मेरा उधारन समझने आप जब आप इंटर्वी के लिए जाते हो न और जैसे ही आप वहां वेट क्या सोच रहे हैं आचल कैसे रही है समझे दोस्तों में दो दो द्धारन समझना मेरा यह दुनिया चल कैसे रही है पहले यह समझाता हूँ आप दर किस्टे रहे हो दुनिया कैसे चल रही है एक जग ऐसे ना एक गाउं से आकांक्शुसर जा रहे थे अब आकांक्शुसर जब वहां से निकले तो गामवालों को सोचा वहां कोई पढ़ा ल लेकिन अगर मना कर दे तो बेजती हो जाए गाम वाली तो सोच रही थे तो बहुत बड़ा पंडित है बहुत बड़ा विद्वान है बहुत बड़ा जानकार है अब करें करें क्या खैर आकांग शूसर ने कह दिया ठीक है जी अब आकांग शूसर बैठे और मंतर पढ़ना ये दुनिया चल कैसे रही है आकांग शूसर ने मंतर पढ़ना शुरू किया अम मंतर आपने देखोंगे बहुत तेज पढ़े जाते हैं आता तो कुछ नहीं था पर मना कर नहीं सकते थे तो आकांखशु शर ने मंत्र पढ़ना शुरू किया तब यहां से निकले हमारे आकाश भाई तो गाववालों ने सोचा एक से भले दो तो उन्हों और आकांशु सरने का मन्तर पढ़ना शुरू किया मुझे में निया प्रवष बोले जैसा हुए गई यह दुनिया चल कैसे रही है यह दुनिया चल कैसे रही है चिनसे आप डर रहे हो वह कौन है तो आकांशु सरने ये तो बड़ा विद्वान है इस पर तो सूट भी है ये तो सूट में ये को जादा ही प्रखांड पंडित है कि यार इनको उला लेते हैं उन्होंने का अमर जी हमारे हमा हवन करवा दो अब अमर जी को देखकर दोनों घबरा गए कि भाईया आज पाकड़े गए अब तो पो अब तक चलेगा अब वहां से सुमिश्षर निकले अब सुमिश्षर को देखके तो परसुनल्टी को देखके व्यक्तितु को देखके कि भाया ये तो प्तांड पंडित आ गए गाम वालों ने सोचा तीन तेगाड़ा काम बिगाड़ा चोथे को भी बुला लेते हैं उन्ह ुए पर दुखकर खुफ़ तो यह महिंद कुछ में अमर वुला अभसे ii कि दूस्तों यह दुनिया यहाँ जब तक चल रहा है जब तक चले चलाए जाओ जिने भैठ जिन तेन ग employers तुम्हित गों देखके जिन आकाज जी पर चीदिसिग अधिक से डर लग रहा है जिन आकांग्शु जी और राकाइज जी को अमर से डर लग रहा है उसी अमर को उन दोनों से डर लग रहा है और जिन तीनों को सुमिस्षर से डर लग रहा है उनी सुमिस्षर को बाकियों से लग रहा है कमाल हो सब्सक्राइब योगा प्रेक्षिशनर तैंकि सो म बता रहा हूँ दोस्तों एक बात तो आप समझ लो काम डरने से नहीं करने से होगा ये सारे दुनिया के डर निकलेंगे ही ताब जब आप कोई काम करना शुरू कर देंगे हकीकत बताओं मेरा दो-तीन उदारन में दो उदारन दे रहा हूं मेरे पॉइंट शमझ लेना दोस्त करीएगा watch party करीगा logo तक ये पहुचा हुआईगा मेरा point समझना मैं कहना क्या चारहाँ दोस्तों जिससे हम डर रहे हैं basically वो भी कहीना कही हम से डरा हुआ हुआ है मैं यह नहीं कहता कि आपbad Katieиях मेरा कहना यह है आपको काम करने पड़ेंगे डर से बाहर निकलने के लिए तैयरने का डर खतम करना है तैयरना सीखना पड़ेगा दुख इस बात का है हम कहते हैं कि मैं उस ते तैयरना शुरू करूँ आ जितनी तैरना आ जाएगा तैरना कहता है भाई मैं आऊंगा इस दिन तुम शुरू करोगे आप मेरा उधारत समझना है हम कहते हैं आदमी कहता है व्यक्ति कहता है कि पैसा आए तो मैं कुछ करू पैसा कहता है भाई तुम कुछ करे तो मैं आओ आप कहते हो कि confidence आए तो मैं कुछ करू confidence कहता है भाईया तुम कुछ करो तो मैं आओं आप गलती ये कर रहे हैं आप शुरुआत करने के लिए confidence कर पता आप गलती क्या कर रहे हैं मम्मी कह रही है कि बजार से धही लेया आप क्या कह रहे हो मम्मी मुझे धही दे दो मैं धही लेने जा रहा हूँ अरे तुम पागल हो आपके लिए नहीं बोल रहो हूँ, भाई मैं पागल हूँ क्या, मैं धही लेने जा रहा हूँ या धही लेके जाओंगा, मुझे करके, मुझे confidence से शुरू करना है, मुझे शुरू करनी पड़ेगी इस confidence के लिए, दिक्कत यह है, हम शुरू करने के लिए यार नहीं है, मेरा point इस भी दूँगा, तो मैं पहले डर पे बात कर लूँ, फिर मैं टूल्स दूँगा, यह डर, तो मैं पहले डर पे बात कर लूँ, सारा खेल दर का है, क्योंकि आपने यह कहा था कि मुझे आता है, पर बोलते से मैं डर लगता है, और इन 90% के समस्या यह है, वास्ता में समस UTRAMS की स्क्राइब यहांज क्या है। दोस्तों पैसा कामियावी और लेंग्वेज यह आपके गुलाम है। तीनों गुलाम हैं। तीनों बताूं गुलाम भी नहीं है। यहापको क्लाbs वहाँ नहीं है। मैं आउनगी। यानि आप करेंओ मैं करूंगा। पैसा कहता है मैं आउंगा, confidence कहता है मैं आउंगा, आए नहीं है, फिर आप कहते हो मुझे ये काम करना चाहिए, कामियाभी कहती है मुझे तेरे पास आना चाहिए, आए नहीं है, पैसा कहता है मुझे तुम्हारे पास आना चाहिए, आया नहीं है, confidence कहता है मुझे तुम्हार पैसा confidence बोलता है हम आएंगे आप बोलते मुझे करना चाहिए वो बोलते हमें आना चाहिए आप कहते हैं मैं कर सकता हूँ वो बोलते हम आ सकते हैं फिर आप कहते हैं कि मैं काम कर रहा हूँ I am doing कामयाभी पैसा और confidence बोलते हैं we are coming आए अभी भी भी नहीं है we are coming और फिर आप बोलते हैं I have done this work मैंने ये काम कर लिया है कभी आपके घर के दर्वाजे की बैल बजती है और वहार जैसे आप दर्वाजा खोलते हैं काम्याभी और पैसा और पे पॉइंट बोलता है हम आ गए हैं दोस्तों काम्याभी लेंगवे आज बात समझ में आगए आपने बात क्यों क करेंगे जिस लेंग्वेज में आप बात करने वाले हैं अगर आप कहेंगे मैं ये काम करूंगा confidence कहेंगा मैं आउंगा आप कह रहे हो कि मैं ये काम कर सकता हूं confidence कर रहा हूं मैं काम कर रहा हूं confidence कह रहा है मैं आ रहा हूं और आप कहते हूं मैंने काम कर लिया है confidence बैल बज करता है दोस्तों को और confident एक उधारन दे रहा हूं आज 20-23 दिने इसलिए मैं एक्जांपल दे पा रहा हूं दोस्तों मेरा point समझना मैं इस एक्जांपल को इसलिए दे पा रहा हूं क्योंकि अब हम connected हो चुके आप मेरा वहवार में आपका वहवार समझ चुका हूं इस उधार बसंती वीरु वाला मेरा उधारन समझना है यह online भड़ा रिस्की है पर समझ जाएंगे आप यहां केवल बात का मतलब समझ जाएंगे आप तो जामपल यह था मैं कहता था बई गबबर कौन बनेगा स्टेज पर आके कौन गबबर का रोल करेगा अब आप जानते हैं स्टे स्टेज पर लाया बसंती बनी मैंने का वीरु कौन बनेगा बड़ी मुश्किल से एक लड़का वीरु बनने के लिए तयार हुआ मेरा दोस्तों अब सवाल समझना स्टेज के उपर बता रहा हूं स्टेज पर बोलने के लिए बता रहा हूं तमाम networking के लोग भी मुझे सुन हैं तमाम students मुझे सुन रहे हैं तमाम वो लोग जो manager position पे तमाम वो लोग जो leadership पे जाना चारहे हैं मेरा उधारन समझना और सुनना फिर मैंने एक गबर बन गया एक बसंती बन गई एक वीरु बन गया फिर मैंने उन बच्चों से एक बात कही जो class में बैठे हुए बच्च पर आओ या तो गंबर बन जाओ या वीरु बन जाओ या बसंती बन जाओ वर्ना कुत्ते बन जाओगे क्योंकि इसका dialogue है कि बसंते इन कुत्तों के सामने मत नाचना यह मैंने class वालों के लिए कह रहा था बच्चों के लिए कह रहा था मैंने का बेटा अगर तुम उठके इधर नहीं आए जो इधर बचा रहे गया फिर उसे ये कहने का हक नहीं है कि लोग मेरा मजाग क्यों डाते लोग मेरा इज़्ज़त क्यों नहीं करते रिस्पेक्ट क्यों नहीं करते भाया उतके stage पे तो आना पड़ेगा जिबमेदारी तो समानने पड़ेगी आईए दोस दोस्तों stage अब मैं में बता था क्या है तरीका यहे है दोस्तों पता है गलती क्या कर रहे हैं ऐए师 मेरा born again movie है born again book है born again book में मेरा chapter है. चालान कटवा ले जिए chapter का दान क्या है ? चालान कटवा ले जिए मैं टूल थोड़ी दिएर बा Deputy데्ट A kann Matthew के ठापिक क्या हें समझ न है कि बठा सकता है चालान की एक विशेषता होती है क्वे मुझे बता सकता है क्या क्या है कि क्या है वो नियम् दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करकτε कर लोगों तक पहुचाएं रिक्वेस्ट इसलिए नहीं करना मुझे शेयर होने का शौक है आपकी बहुत किर्पा है मुझे पर अल्रडी दोस्तों इसलिए कर रहा हूँ यह पॉजिटिविटी और यह मोटिविशन लोगों तक पहुच जाए सर अभी स्टार्ट करना है पॉजिए सोशल मीडिया पर लाएव आके तो कॉल साग्ड़ टॉपिक यूए स्टार्टिंग में हर्शन बाही देको एक बात दो बताओ आप वह इत्कोड़ टॉपिक लेंगे जिसमें आप जानकार हों जिसको आप जानते होंगे तो आप वह टॉपिक लिजी जिसको आप मैं इसको थोड़ी देर बाद एक नट बाद फिर बोलू हूँ इस पर मैं भी आगए आपको तूल बताने वाला हूँ थोड़ा सा सेशन आज लंबा चलाएंगे सवा घंटे तक क्या सेशन हो सकता है बताएं मुझे चालान की कोई विशेष्टा बता सकता है आहाहा अमिस सर बिल्कोल यू गॉट दराइट पाई 24 ट्रंटिफोर आज तक होता है मेरा टॉपिक क्या है चालान कटवा लीजिए अच्छा बताओ आपका चालान कट गया शुबह के नो बजे अब बताओ अगले 24 घंटे के लिए आप क्या हो टैंशन फ्री इस्ट्रेस फ्री नरी नहीं लग रहा अब आप बाइक को यूँ भी चलाओगे आप बाइक को यूँ भी थोड़ी सी उपईया उठा लोगे आप हेलमेट भी बगल में लगा लोगे बताइए ऐसा क्यों क्योंकि आपका चालान कट चुका है डॉट्टर 24 आ कट आले एक बार स्टेज पर आ जाओ जिन लोगों ने तुम्हें डराया हुआ ना स्टेज पर ऐसा होता है पता स्टेज की खुबी क्या है जित दिन आप स्टेज पर आओगे और बोलोगे पांच मिनट बाद उत्रोगे तो पता क्या बोलोगे हमें तो इतना डराके एक बार चलान कट गया आप सही बोलें गलत बोलें कैसा भी बोलें पर यकीन जानो उसके बाद आपका डर लगना खतम हो जाएगा क्योंकि आपने चलान अफसोस इस बात का है हम पहली बार चलान कटवाते ही नहीं और सारी जिन्दगी संभाव नाओं की जिन्दगी जीने के बगा बचाए डर की जिन्दगी जीने में गुजार देते हैं शिर्फ उस एक बार के चलान में अरह यार एक बार का चलान कट भी गया तो कितने का कटेगा 100 का 200 का 500 का 1000 रुपे का पर उसके बाद सारी जिन्दगी तो फिरी हो आगर एक बार स्टेज पर आके गलती भी कर यह जो आपको जबर्दस्ती स्टेज पर ला दे और एक पाइंट और समझना एक बहुत महत्पून पॉइंट बोल रहा हूं बारीक पॉइंट आप लोगों सही बोल सकता हूं आप सेंसिबल ओडियंस हैं हम गलत करने से नहीं डरते हैं गलती करने से डरते हैं तो बड़ी बा नहीं डरे सारे बुरे कामों से गलत काम से एक भी नहीं डरे और सही काम में गलती करने से डर गये। चलता है कि ये युद्धा था ये लड़ने वालों में था ये दर्शक नहीं था जो या तो ताली बजा रहे थे या शोर मचा रहे थे अरे दलवार तूटी ही सही पर युद्धा तो कहलाओगे इस्टेज पे आके गलत बोलने वाले उन बैठे हुए जिनको सही आता है उन ल पे चार-पांच डारेक्टर थे पार्टनर थे उसके देड़ घंटे में वो बात चली अब जो लाश्ट में जन्ना मेरी बात जो लाश्ट में सबसे लाश्ट में बोले वो खड़े होके देड़ घंटे बाद उनका नंबर आया माइक पर पहली लाइन समझना क्या था मैं बोलने में नहीं करने में यकीन रखता हूं करके दिखाता हूं मैंने आद उठा के पता क्या कुछ है मैंने भाई साब आप ये एक लाइन बोलने के लिए आपने अपना घंटा खराब कर लिया था अगर तुम इतना ही करके दिखाने वालों में यकीन रखने वाले थे तो कि हमसे यह कह रहे हो कि मैं बोलने में नहीं करने में यकिन रखता हूं अगर आप करने में यकिन रख रहे होते तो यहां बैठे ही नहीं होते इस एक लाइन को बोलने के लिए देड़ घंटा खराब नहीं करते अपना पर यह लाइन उन्होंने पता है क्यों मोने बोलना आता आंब मैं आपको बता रहूँ शुरूबाद कैसे कर सकते हैं आपको टूर्स दे रहा हूं पल्दी प्रक्रीक प्रश्चा मैं प्रोडे से आपको दो पॉइंट शेयर कर रहा हूं प्रब्सक्रा प्र तक दडर तो लगेगा जब तक आप तयार नहीं होंगे अच्छा वैसे मैं confidence के बारे में बोल दूँ, confidence दो तरह का होता है, एक situational confidence, एक core confidence, situational confidence से core confidence की यात्रा हमें करनी है, core confidence और situational में बता दू, situational उसे बोलते हैं जब situation आपके favor में है या वो काम जिसमें आप करते हैं, उसमें आपको confidence आई जाता है, लेकिन बाकी कामों में आपक वो confidence नहीं आता, core confidence उसे बोलते हैं, situation कोई सी भी हो, बंदे में confidence तो रहेगा ही, और core confidence का मैंने नाम रखा हुआ है, ब्रह्मा नंदम confidence, क्या नाम है मेरा, क्या नाम रखा मैंने, ब्रह्मा नंदम confidence, ब्रह्मा नंदम जानते हो ना, वो south movie में जो comedian साब हैं, जिनके नाम world record है, हर movie में वो होते हैं, मैंने core confidence को ब्रह्मा नंदम confidence नाम क्यों दिया है, आपका भी देखना, आप उन्हें collector बनाओ या भिकारी बनाओ, आप उन्हें अमीर बनाओ या गविर गरी बनाओ, सटक पर रहना बनाओ, मजदूर बना दो, confidence बंडेगा वोही रहेगा, जो collector के roll में है, वोही मजदूर के roll में भी है, वो जो confidence collector के roll में जो उसके अदर भिकारी के roll में भी है, पोर कॉणफिदेंस में एक उधारन देता हूँ कॉणफिदेंस होता क्या है एक जादुगर ने एक चुँँअ को देखा चुँँअ बड़ा डरा हुआ था उसे डर लगता था बिली खा जाएगी बिली खा जाएगी जादुगर को चुँँए पे तरस आ गया उसने कुट्टे बना दिया 4 पांदिन बाद जादूगर ने देखा कि अब वो छुके रहरा भेडिये से डर लगता है उसे कुट्टे को भेडिया खा जाएगा उसने का चल मैं तुझे भेडिया बना देता हूं जादूगर ने उसे भेडिया बना दिया अब वो शेर से डरा हुआ घूम रहा है कि कहीं शेर ना खा जाए शेर ना खा जाए जादुगर को तरस आये बोले चल तुझे जंगल का राजाई बना देता हूँ नहीं होने वाला मैं रोल कितने भी बदलते रहूं तेरे तू तो चूहा तो रहे गाई दोस्तों राजी वरोड़ा सर हमें जोइन कर चुके हैं सकेनाम कॉन्फिडende Carne 2 चीजा आता हैСरी वहासा अगर्ष कॉन्फिडेन जी और क्या फॉरलेज जब आपकिसी काम की फॉर्मुला दे रहो कि की के फॉर्मुछ Whenever mac ज्यान दीजिए स्कूल के ज्यान दीजिए ठीचर ने कोई सवाल पूछा और सवाल का जवाब आपको आता है अपना confidence याद करो एडियों पे उचक गए ते उपर निकला है ते सर भी सबसे उपर सर सर मैं बताओं आपके अंदर confidence था टीचर ने अगला सवाल पूछा इसका जवाब कौन देगा आपको आता नहीं था अपने दोस्त के पीछे बैठ गए मेरा सवाल है एक मिनट पहले तुम में confidence था confidence कहां चला गया confidence comes with knowledge confidence goes with knowledge confidence knowledge के साथ आता है confidence knowledge के साथ चला जाता है आप खाली बोरी कभी भी खड़ी नहीं हो सकती जिस confidence के हमारे साथ दिक्कत पता है क्या है हम जब confidence की बात करते हैं तो confidence के हमें लगता है confidence कहीं बजार में मिलेगा सराफा जाओंगा यहां मैं जाओंगा जून इंदर वहां से पांच किलो confidence ले आओंगा भाई it will come with knowledge it will come with practice practice और knowledge से आएगा जब कोई काम आपको आता है तो automatically आप confident भी यानि confidence की confidence तो भाई fruit है जब आपको आम चाहिए ना आम का पेड़ आम का फल चाहिए मैंने रोज बात कहता हूं पानी तो जड़ में डलेगा और इसके जड़ है practice और knowledge आप अपनी practice शुरू ढर के आगे जीत रास मेरा point समझना दोस्तों मेरे point समझने की कोशिश करिएगा मैं क्या कह रहा हूं आप लोग से practice शुरू करिए knowledge पे काम करना शुरू करिए content पे काम करना शुरू करिए अगर आपको कुछ बोलना है तो एक formula दे रहा हूं उससे पहले formula अपना ये r o l s r o l s जब मैं spoken English सिखाता था तो बच्चों से एक सवाल पूछता था आपसे भी सवाल पूछता हूं बच्चे बोलते थे सर हम English बोल नहीं पाते तो मैं मैं से एक सवाल पूछता था मेरा point समझना अगला उधारन क्या दे रहा हूं अब public speaking पे आ आ रहा हूं practice करने की तरीके पे content पे आ रहा हूं समझना tool दे रहा हूं अब मैं आपको मैं बोलता था मुझे एक बात बताओ तुम सुबह सोंकर उठे तुमने tap खोली wash basin में पहुचे tap समझे और पानी की tap खोली और tap से पानी नहीं आया आप लोग answer दीजिएगा इसका tap से पानी आदित्य सर थैंक्यू सो म opportunity is free of cost वो मैं बताने वालों क्या है दस मिनट बाद announce करूँगा जुड़े रहिएगा आप सुबह सो के उठे मुझे आंसर दीजिए आप मैं टुकल बता रहा हूं आप wash basin पे गए आपने wash basin का tap खोला पानी नहीं निकला बताईए सबसे पहले आपके मन में क्या विचार आत है क्या गडबड है मुझे आंसर दीजिए बताईए मैं इसे आपका question पढ़ चुका हूं one of my favorite question मैं आंसर दूँगा आपको ये मैंने खुद ने आजमाया हुआ है इसलिए मैं आपको बताऊंगा इसका answer मुझे बताईए दोस्तों जब आप सुबह उठते wash basin पे जाते है ट अड़बड कहीं और है जरा मुझे आंसर देके बताईए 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 दोस्तों पब्लिक speaking पर आ रहे हैं अगले 15 मेंट हम बात करने वाले पब्लिक speaking के टूल्स पर आईए दोस्तों जुड़िए बताईए मुझे टंकी में पानी नहीं है अनिल खरिया सर टैंकी सो मजश सर टैंकर खाली है बिल्कुल सही है शुवांस भाई टैंकी में पानी नहीं है टैंकर खाली है जब आपकी इस टैप से शब्द ना निकल रहे हो तो दरसल ये टंकी खाली है ये टंकी में पानी नहीं है जब तक यहा पर डिपेंड करता है कि टंकी कितनी भरी हुई है टंकी जितनी खाली होगी उतनी ही दिक्टत यहां से निकलने में आएगी तो सिर्पानी खतम राजसर कहरें बिल्कुल सही सर्फ निश्चित पाइपलाइन आफ है बिल्कुल सही समस्या कहीं और है समस्या यहां नहीं है समस् दोस्तों, यहां है एक practical example दे रहा हूँ, अगर आपके आसपास पोई हो, तो notice करना, आज के बाद try करके देख लेना, एक उधारन है सिर्फ, आपने अगर कोई हकलाने वाले व्यक्ति देखा हो, तो notice करिएगा, जब हकलाने वाले व्यक्ति बोलता है, तो हकलाता है, लेकिन ज होती है, connections में होती है, दरसल गाने में क्यों नहीं अठकते वो, क्योंकि गाना उसको already सारा याद है, उसे सोचना नहीं पढ़ रहा और जब उसे बोलना पढ़ता है, तो सोचके बोलना पढ़ता है, जब सोचके बोलेगा तो आठकेगा, जब भिना सोचे उसके already धिमाग में है तो नहीं अटकेगा दरसल सल मैतकते हैं क्योग हमारी टंकी खाली है वारेma कंटेंट खाली तो सबसे पहले इस टंकी को भर ने का काम करना शुरू गर दो इस टंकी को को बहुत से एक जाम फ्लसीमा सिंहम66 सो मच अरे सीमा मैं हैं गया हो हो सीमा मैं वेलकम बैक टो इंडिया तैंक यू सो मैं पहला नियम अगर आप बोलना आज तक सुनना मेरा अगला अज तक कोई ऐसा भहरा व्यक्ति देखा है जो घूंगा ना हूँ बताइए कोई ऐसा भहरा व्यक्ति देखा है बर्ट से सिंस बर्ट जनम से बात कर रहा हूँ आई एक बहुत महित्पून अनॉंसमेंट आप लोगों के लिए हमारे पास है हम आपको बहुत महित्पून अनॉंसमेंट करने वाले हैं मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ तमाम सचिन बैसला जी तैंकि सो मच फूर जॉइनिंग भाविश पार्टी तारह मों दिया जी बहुत सही सार थैंकि सो मच मुझे बताइए आपने सूपा बिग्जांपल स्वेता पासी जी तैंक्यो आपने को ऐसा व्यक्ति देखा है जो बहरा हो लेकिन गुंगा नहों जांसर जिसने आज तक सुना नहीं वो कभी बोल नहीं सकता डॉग वो बोलेगा जिसने डॉग सुना होगा अमर वो बोलेगा जिसने अमर सुना होगा कई बार लोग पता क्या बोलते हैं सर उसे दिखा दो मैंने कहां दिखाओ दिखाओ कि ये पंखा है कैसे पता चलेगा उसे पं मैं यह कह रहा हूँ कि जब तक आपका यह content नहीं भरा होगा तब तक आप कुछ बोल नहीं पाएंगे तो मैं यह कह रहा हूँ जो बहरा है वो बोल नहीं सकता क्योंकि जिसने सुना नहीं उसने बोला नहीं एक formula दे रहा हूँ जो गुंगा होता है और बहरा भी होता है बिल्कुल आप सही कहने जॉन डियोल क्योंकि जिसने सुना नहीं वो बोल नहीं सकता है थरीका बता रहा हूँ अब आपको बोलना सीखने का R-O-L-S जो आज हम आपको opportunity भी बताने वाला हूँ उसमें भी हमने उसको fill किया हुआ है R माने reading R आप जब बोलना सीखना चाहें तो इस formula को बताइए R-O-L-R for read O for observe observe माने देखना सुनिये देखिये L for listen सुनिये पढ़िये देखिये सुनिये As for speak then only you will be able to speak अगर आप कुछ बोलना चाहते हैं तो पहले आपको process से गुजरना पड़ेगा पढ़ने की process से देखने की process से सुनने की process से तब आप बोल पाएंगे जितना आप पढ़ेंगे आपके content इखटा होगा जितना सुनेंगे content इखटा होगा जितना देखेंगे content इखटा होगा और बस उसके बाद वो content बोलना ही तो है इस पी अब आपको अगली practice के सर content ही बहुत राइट time पे निकलता नहीं है उसका क्या solution है अब इसका solution सुनिए आपके पास ये बहुत अच्छा point पूछा है दोस्तों इस point को समझना अब दूसरा challenge जब मेरे पास बच्चे English के साथ सीखने आते थे तो मैं एक example ये देता था कि तुम्हारे पास content ही नहीं है अब दूसरा example समझो मैं क्या देता था वो मुझसे बोलते सर सर क्योंंकि हमें इंग judgments समय लेते हौ क्या देक समय पाते हैं तो तुम English कैसे सम ञेए और अगर तुम English समझ लेते हो इसका मतलब कमें English आती तो है अब गढ़बढ सुनना कहा है मैंने का मेरे दोस्त English समझने के लिए दिमाग की ज़िए पड़ती हैं बोलने के लिए हट टंग की जह पड़ती है हमारे दिमाग को तो English आती है पर हमारी टंग को नहीं आती, दो तरह की मेमरी होती हैं, दोस्तों हमारी अब ये उधारन समझना है, अहरशल शाह साब का क्वेशन का जवाब, हमारी दो तरह की मेमरी होती हैं, एक brain memory, एक muscles memory, दरसल हमारे brain में तो content आ गया, अब ये second condition है, कुछ लोगों के brain में तो content है, लेकिन उनके क प्रेक्टिस करीं हम मेरा होधार न समयना, हरसल आप समझ आइगा इसको, समझना दोस्तों मेरे, उन आपने कर लिए सरखा को, को गाने की प्रेक्टिस लिखके करते हुए कि मैं सिंगार हूँ मैं गाने की प्रेक्टिस कैसे करता हूँ content लिखके मैंने का मेरे दोष्ट गलती तुमने यह कर दी तुमने content के बोलने में तीन पॉइंट होते cid1 formula है मेरा c4 content i4 make it interesting मैं कभी फिर बात करूँआ दी फोर डिलीवरी 90% ट्रेनर एक गलती करते हैं वो तैयारी करने के नाम पर content की तैयारी करने लगते हैं delivery की तैयारी करते ही नहीं भाई एक बात तो बताओ content के लिए तो सारे साथ training में PPT भी रहने वाली थी उसे तो भूली भी जाते तो घटबन नहीं थी क्योंकि PPT मिल जाती तुम्हे practice बोलने की करनी थी practice body language की करनी थी practice muscles की करनी थी आपकी tongue को सारे उधारन याद होने चाहिए थे लेकिन आपको याद किसको थे सारे दिमाग को दोस्तों इस muscles memory को समझे लो एक मिनट के लिए मेरे पास बहुत सारे questions आते है motivational speaker हो करने के नाते मुझसे सवाल पूछा जाता है सर हम कुछ समय तक motivate रहते हैं बाद में नहीं रहते हैं लंबा नहीं जा रहा हूं सिर्फ example दे रहा हूं तो मैं उनसे कहता हूं बिटा हमारी दो तरह के एक मैंने फॉर्मूला दिया सब जहती है उनकी दिमाग में है तो एक काम लिखा हुआ है उनEree मैं नouble-चंहीं रिखा भूगे एकका है तो उसका हाथ फिर P पर जाए कर समझा वास हैं यह सब्सक्राइब आपको हपाड़ शाहा जी आपके सवाल का जवाब और केवल इनके सवाल का जवाब नहीं आप सब को प्रेक्टिस करने का तरीका बता रहा हूँ मुझे बताईए दोस्तों कितने लोगों को आप मेंसे साइकल आती है जरा लिखे बताईए येस कितने लोगों को साइकल आती है आठ थोड़ा सेशन लंबा भी चल सकता है दोस्तों मुझे आती है क्या बात शिवाश और को बताईए कितने लोगों को आती है बताईए दोस्तों कितने लोगों को साइकल आती है मुझे बताईए एक दो लोगों मुझे बताएं कितने लोगों को साइकल आती है सब्सक्राइब कितने साल पहले चलाई ती कितने साल पहले चलाई ती सवाल का जवाब दीजिए कितने साल का जवाल साब कितना साल के रहे है साइकल चलाई हुए कोई ऐसा है जिसे साइकल Чला ठाइख हुए हुए पांho से जादा हो गये हुए मैं बहुत बहुत आशिर्वाद बहुत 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 शुक्का नाम क्या है लास्ट टाइम पहले चलाई थी बहुत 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 कैसे भूल गए, तीन दिन पहले बताया हुआ कैसे भूल गए, क्योंकि बताई हुई बात हमारे ब्रेन ने याद की थी, ब्रेन ने सीखी थी, और साइकल हमारे मसल्स ने सीखी थी, साइकल हमारे पैरों ने सीखी है, साइकल हमारे हातों ने सीखी है, साइकल हमारी मसल्स ने स आज जला होगा आपका दिमाग 10-15 दिन बाद भूल गया कि हाज जला है मसल्स पे आज तक निशान है मसल्स को आज तक याद है कि मैं जली थी 20 साल पहले 25 साल पहले 35 साल पहले दोस्तों हम पब्लिक स्पीकिंग की प्रैक्टिस करते समय गलती क्या करते हैं दिमाग को तो सब क कुछ याद करवा देते हैं लेकिन पब्लिक स्पीकिंग में बोलना क्या था टंग को याद नहीं करवाते अगर आप दो घंटे की तयारी कर रहे हैं तो एक घंटा कंटेंट लिखने में और एक घंटा कंटेंट डिलीवरी की प्रैक्टिस करें नीतू को फोन करिए मेरी व करता हूँ और जब मैं ऐसी प्रैक्टिस करता हूँ तो ध्यान देना आपने मेरे एक्स्पेशन्स चेक किये होंगे मैं ऑनलाइन भी ऐसे बोलता हूँ जैसे लोग मेरे सामने बैठें क्यों क्योंकि मैं घर पे प्रैक्टिस कैसे कर चाया हूँ कि लोग मेरे सामने फिर मेर और content आपको brain को आता है तो अब इसकी tongue को practice करवाईए और tongue को practice करवाने का she is sending likes and hearts in every 10 minutes, thank you so much बेटा, नाम क्या है खुशाली में बेटी का, बच्ची का नाम क्या है, मुझे पताईएगा, आप मेरा point समझना दोस्तो, एक formula दे रहों, tongue को practice कैसे करवाएं, public speaking की तयारी कैसे करें formula का, इससे confidence भी बढ़ेगा, body language भी बढ़ेगी और आप public speaking की practice भी बढ़ेगी, आपकी formula का नाम है, ECG, formula समझना दोस्तो क्या है, ECG, formula का नाम क्या है, ECG, public speaking stage पे बोलते समय, लोगों के सामने बोलते समय, क्या बढ़ती है, धड़कने, और उसी को लेके मैंने formula बनाया, ECG, क कि आपको gradually कैसे शुरू करना, start कैसे करना है, point समझना दोस्तो, मेरा point समझना, E4 होता है, जब आप शुरू करें, body language भी इंप्रूव होगी आपकी, आपका confidence भी इंप्रूव होगा इसमें, और public speaking की practice भी, आपने पढ़के, सुनके, देखके, आपने ये तो practice content तो कर लिया, तंग की तो आप भर चुकी है, अब सवाल ये है, टंग की practice करवानी है, कैसे करें, E.C.G., मैं formula दे रहाँ आपको, E4, each other, top to each other, शुरूवात कहां से करनी है, दो लोगों से, आपको किसी भी एक व्यक्ति को परिवार में, दोस्त में किसी को भी एक व्यक्ति को सामने बैठ और खुद खड़े होके, दो टूल दूँगा दोस्तों, आज आपको याद रखना आपने परिवार में भी कैसे practice करें, दिन में चार बार आपको practice करनी है, पांच-पांच मिनट खड़े होकर बोलने की, क्योंकि जब आप actual में delivery देंगे, जब actual में बोलने वाले हैं, तो 99% में आप खड़े होके बोलेंगे, तो basically आपके प्रेशरील को, बोड़ी को, मसल्स को भी practice क्या होनी चाहिए, अचा कुछ message आपको एक उधारन देता हूँ, आपने रोटिस किया होगा ये session, मैं बैठ के क्यो नहीं लेता, मसल्स memory पर कभी फिर बोलूँगा, मसल्स memory की पाव जाए जाती थी 3-4 दिन और जब पाँचवे दिन आपने घंटी बजाई तो उसको पता चल गया, खाना मिलेगा, ऐसे ही हमारी मसल्स होती है, दरसल मैंने पहले दिन न, एक आप दो, जब मैंने अनौंस कियाता है SKD का प्रोग्राम, तो मैंने उस दिन बैठ के बनाया था और मेरी उस वीडियो को देखना, और आज की वीडियो आप यकीन ही न करेंगे, वो मैं ही हूँ, दरसल मेरी मसल्स को ये पता है, कि अगर मैं खड़ा हूँ, इसका मतलब अमर चौधरी बोलने वाले होंगे, और मेरे शरीर को पता है, अगर मैं बैठा हूँ, तो उन्हें रेस्ट करना है, फिर वो बोलने वाली पोजिशन में ही नहीं आती हूँ, तो माम आपको प्रेक्टिस करने का तरीका बता रहा हूँ, दिन में पांच बार, चार बार, पांच पांच मिनट के लिए घरवाल, अगर आप सबजी भी पूछ रहे हैं ना मम्मी से मम्मी क्या ब आपको वही बात जो आप नॉर्मल मम्मी से बोलने वाले थे, खड़े होके बोलिये, आपकी बोडी की प्रेक्टिस हो रही है, टंग की प्रेक्टिस हो रही है, फैरों की प्रेक्टिस हो रही है, फोड़ी टंग की प्रेक्टिस हो रही है, फोड़ी प्रेक्टिस हो रही है अब talk to a circle, अब एक circle से बात करें, जो को डर के से दूर होगा confidence केज़े बढ़ेगा public के, public speaking के एक होवी बताता हूँ मैं, public speaking में सबसे महत्मुई शब्द है, public, आपको बोलते हुए डर नहीं लगता है, जान देना, आपको public के सामने बोलते हुए डर लगता है, तो भाई practice भी talk to each other, एक व्यक्ति के सामने, जब वहाँ दो-चार दिन practice हो जाए, घर में चार-पांच लोगों का circle बना लो, पांच मिनट के लिए खड़े हो जाओ, नमश्कार मेरा नामा मर्चावरी है, मैं आपसे यह कहना चारा हूँ, रामाइन सीरियल बहुत अच्छा चल रहा है, र पांच मिनट के लिए circle के सामने खड़े होकर बोलिये, E, C, then G4 group, जब lockdown खुल जाए, E4, one-to-one आपने practice कर लिए, C, four, चार-पांच लोगों के सामने आप बोलिये, G4 group, अब 20-25 लोगों की class के सामने, अपने classroom के सामने, सर के आने से पहले 2 मिनट के लिए खड़े हो जाओ, और क्योंकि आप E के सामने बोल चुके हो, C के सामने बोल चुके हो, तो अब G के सामने बोलना आपके लिए बहुत आसान है, अब आप 25 लोगों के सामने खड़े होई, good morning, welcome back to India, आपका स्वागत है lockdown के बाद आईए, दोस्तों developmental बाते करें, जो मन में आये बोलिये, content के चि लोगों को, तो उने एक उधारन दिया करता था, point समझना, और आज एक बहुत महत्मुन घोशना भी है आप लोगों के लिए, अचा पहले मैं दोस्तों घोशना कर दूँ बीच में, ताकि आजित्य सर और संजीव सर आप मुझे सुन रहे हैं क्या, मैं आपको एक announcement बता लोगों को, एक English Learning App, आगले जो 9999, Skilling U, परविन कुमार राजबर साब का start-up है, उन्होंने अपना एक एप लॉंच किया है, English Learning App लॉंच किया है, जहां आप तीन महीने में इंगलिश सीख सकते हैं, सिखाने वाला कौन होगा, अमर चौधरी, कौस्ट क्या है, प्राइस क्य है उसकी, 99999, आपको कितने में मिल रहा है, हिपो सुमिसर को अपने लोगों के लिए, श्री कुशाल्दास विश्विध्याल्य, अब आपके लिए इस कर यह offer आप लोगों के लिए लिए आया है, जितने तमाम लोग मुझे सुन रहे हैं, श्री कुशाल्दास और मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आदित्य विश्वास भूशन सर, संजीव कुमार यादव साब, अगर वो मुझे सुन रहे हैं, तो उस एप का लिंक यहां पर शेयर कर दें, दोस्तों पहले 1000 लोगों के लिए वो एप बिलकुल फ्री है, बिलकुल फ्री, जिसमें रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, उस एप का डाउनलोड, तैंक्यो आदित्य विश्वास भूशन सर, स्किलिंग यू की इंग्लिश लर्निंग अप को आप डाउनलोड करें, वहाँ पे एक इंग्लिश का कोर्स आएगा, उसमें आप रेइस्टर कर सकते हैं, फ्री आफ आपको स्किलिंग यू के साथ मिलकर ये ओफर दे रहा है, आप तमाम लोगों के लिए बिलकुल फ्री है, सुमिश सर, हिप्पो कॉर्परेशन के साथ यों को अल्रेडी बता चुके हैं, हिप्पो कॉर्परेशन के सभी साथ यों के लिए बिलकुल फ्री है, तमाम लोगों registration बिल्कुल free है कल तक हमारे registration की संग्या पर सो शाम launch हुई है कल तक total registration 518 हो चुके हैं अगले सारे registration आप लोगों के लिए free हैं तमाम लोग इस link पर आप share कर सकते हैं कितने आसान तरीके होंगे अभी तो नहीं बता रहा है एक उधारन दे के बता रहा हूँ मैं आपको बहुत आसन तरीका सुमिसर मैं आपको साधुवाद देता हूँ मैं आपको धन्यवाद देता हूँ कि आपने step आगे बढ़ाया skilling you से हाथ मिलाया और हिपो कॉर्परेशन के सब इस हातियों के development के लिए उनके लिए free available जो आपने कराया है श्रीकुषाल दासी श्रिध्याले आप तमाम लोगों को जितने मुझे सुन रहे हैं उनको ये application बिल्कुल free दे रहे हैं skilling you के साथ मिलकर download कर लिया share भी कर दिया क्या बात है सुनम भाटे जी thank you so much download करने के लिए उसका लिंक यहां पर दिया गया होगा वरना आप play store में जाकर skilling you लिखेंगे तो भी आप तो वो play store में मिल जाएगा आप तमाम लोग राकाश भाई करें कितना आसान एंग्लिश तो उस्टो दो मिनट ले रहा हूँ आप चलने देते हैं आप तमाम लोग भी हैं मैं भी हूँ वैसे भी लॉगडाउन में जाना कहा है अशो करगर्वाल साब टेंक्यू रेजिस्टर डिकर लिया है काशिव पंसारी साब इंग्लिश कितनी आसान हो सकते हैं मैं बताता हूँ दोस्तों मैं एक लाइन कहा करता हूँ अकसर वैसे तो बागी चीज़ आप उसमें जाने हूँ आप इन 20 दिनों में एक बात तो समझे गए होंगे कि मुश्किल चीज़ों को आसान कैसे बनाया जाता है उतना तो हम जान मैं आपको एक एक जामपल देता हूँ इंग्लिश को हमने कितना आसान बनाया और हम कितना आसान बनाने वाले हैं दस साल का experience कहां कहां आने वाला है एक उधारन दे रहा हूँ आपको एक सेंटेंज बना के बताता हूँ मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ इसके लिए आपको एक हजार नियम बनाए जा सकते हैं सब्जेक्ट अब्जेक्ट वाब हेल्पिंग वाब यह पहले वह बाद में बिल्कुल वह नियम जरूरी भी है और मैं आपको देखें हमने थोड़ी बहुत कोशिश क्या कर गया इंग्लिश को कितना आसान बनाने की कोशिश कर गया एक सें मैं इंग्लिश बोल सकता हूँ जो सबसे पहला वार्ड है जो इसकाम को कर रहा है क्या है मैं इसको उठाई और सबसे पीछे लिखिए और पीछे से जोका तो सेंटेंस बना दीजिए सबसे पीछे क्या है मैं आई फिर क्या है सकता हूँ कैन फिर क्या है बोल इस्पीक फिर क्या है English English I can speak English पहले शब्द को जो उसमें काम कर रहा है उसे उठाईए पीछे लगाईए और पीछे से जो का तो sentence बना दीजिए और बड़ा sentence ले लेते हैं हमें सुबह जल्दी उठना चाहिए आपको English आ चुके हैं दोस्तों बताईए मैंने क्या तरीका बताया हमें को उठ चाहिए शोड उसके बाद उठना गेट अप उसके बाद सुबह जल्दी अरली इंदा मार्निंग वी शोड गेट अपर लींदा मार्निंग करना कि आप इस मैं को उठाइए पीछे ले जाएए पीछे जबनाएए मैं पहले ज़िल आओंगा तुमारे घर इसे बहुत सारी को क nella डानोड को यहां पर हमने डाउनलोड करने के क्लिए आपको लिंक दे दिया आप डाउन्लोड कर सकते हैं पहले 1000 डाउन्लोड टोटली फ्री है तैंक्यू सो मच मैं आ रहा हूँ B.I.B. पे E.4 टॉप टू इच अदर फिर C.4 सर्केल दें G.4 ग्रोप आप वह से प्रेक्टिस करने शुरू करिए आपको धीरे धीरे कॉंफिडेंस भी इंप्रूव हो जाएगा बॉडी लेंग्वेज भी इंप्रूव हो जाएगी आज के लाश्ट दो टूल शेयर कर रहा हूँ अगले टूल का नाम है E.V.M. पब्लिक स्पीकिंग करते हैं समयाँ अच्छा ध्यान देना अभी मैं पब्लिक स्पीकिंग में टॉप कैसे करें कि भी करना है और इसमें टॉप करें एविम जो फार्मूला है ए-वी इसके दो मैंने आपको दो फार्मैट है इविम का मतलब है यानि कहां तक को स्टार्टिंग का मतलब है कहां से शुचना है तो EVM सब्सक्राइब की स्पीक में तीन बहुत महत्मून चीजें हैं यहां तक तो हमें पहुचना है यहां से शुरू नहीं करना शुरू कौन सा EVM है E4 Energy V4 Volume Up M4 Motivating समझे न दोस्तों आगर मैं आपसे कहूँ कि आप तो बोलते समय आई कॉंटेक्ट बना के रखना है तो क्या आप मेरे बोलते ही बना लेंगे अरे भाईया इसके लिए तो प्रैक्टिस चाहिए इसके लिए तो 4-5-6 बार आना पड़ेगा इसके बाद तो 10-20 बार प्रैक्टिस करेंगे तब 21 बार में आई कॉंटेक्ट बनेगा अगर मैं V4 Voice Modulation में कहूँ भाई आपको Voice Modulation अच्छा रखना है तो क्या आप इसे रखना शुरू कर दोगे भाई प्रैक्टिस करनी पड़ेगी ये चीजे वो हैं जो आपको 10-15 दिन बूला करो इसके लिए आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी क्या इसके लिए किताबे पढ़नी पड़ेगी क्या इसके लिए MBA करनी पड़ेगी ना कुछ नहीं आपको decision लेना बात खतम अब हो गए आप थोड़े सा energy में V4 volume up आप जितनी भी speed पर speed से मेरा मतलब है आवाज decision यह practice के चीज नहीं है यह देखो दो तरह के change होते हैं दुनिया में मैं कभी फिर बात करूँगा एक change होता बियार्ड change एक होता है shaving change बियार्ड change और shaving change में अंतरबाद में बताऊँ है फिलाल मैं यह बता दूँ आपको कि आपको eye contact सुधारने में 15 दिन लग सकते है energy में त कौन से practice की जोड़ता है तो आप EVM से शुरू करें आज के बाद नहीं हम बना लो मैं बैच के भी बोलूँगा किसी से भी बात करूँगा energetic हो के बात करूँगा voice modulus one new up होगी और M मतलब motivating होगा EVM चलिए दोस्तों आज हमने तीन formula सीखे ECG, talk to each other, talk to our circle, talk to our group यहाँ से शुरू करें फिर हमने एक सीखा EVM हमारी energy होनी चाहिए volume up होनी चाहिए और M यानी motivating होना चाहिए बाकी तीसरा हमने formula सीखा R, O, L, S, R मतलब reading, O मतलब observation, L मतलब listening, पढ़िए, सुनिए, देखिए, और then you will be able to speak, तब आप उसको बोल पाएंगे मैं यह उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आज इस सेशन के तुरंध बाल शुरू कर देंगे, आप गलती करने से नहीं घबराएंगे, गलत करने से English ना बोलना, पबलिक स्पिकिंग ना करना, लोगों के सामने ना बोल पाना, यह गलत है यह गलती है, गलतीयां सुधर जाती है, गलत का दुनिया में कोई इलाज नहीं है, चालान कटवा लीजिए, गलतीयां करना शुरू कर दीजिए, एक बाद ट्राइमार के हिम्मत करके सामने आ जाईए, गबर बसंती वीरू बन जाईए, और फिर हमने फॉर्मूले क्या है, आप कंटेंट भर लीजिए, टंकी भर लीजिए, फिर हमने क्या सीखी हमें। बसंती कारिये, टीलीवरि की प्रैक्ट्टिस करिये, बूलने की प्रैक्ट्टिस करिये, लोगों के सामने बात करने की, और हमने ECG और EVM फॉर्मूला सीखा है, कर के लिए मेरे पास एक अन अटेंड करने वाले हैं मैं तमाम लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया के लिए आई बी बोल इंडिया को स्किलिंग यू के से लर्निंग इंग्लिश को हम या शेयर कर सकते हैं आप इसमें रेश्टेशन कराने फ्री का पहले एक हजार को बिलकुल फ्री है श्रीकुशालदा स्विश्विश धरल लेगी आपको पेशका से स्किलिंग यू के साथ मिलकर सुमित मिश्टा सर आपने हम इपको कार्पेशन के तमाम लोगों को ये गिफ्ट अल्रेडी देखाए